हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माइ चैनल, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूँ, परफेक्ट वे ओप मेल्टिंग कमपाउंड चॉकलेट, अगर हमें कमपाउंड चॉकलेट को मेल्ट करने का परफेक्ट तरीका ना आये तो हमारी सारी चॉकलेट वेस जिससे आप perfectly chocolate को melt कर सकेंगे और घर पर ही beautiful पिनाथा के और dry fruits, chocolates और भी कोई chocolates अपने बच्चों के लिए असानी से बना सकेंगे इस process के लिए मैंने compound chocolate यूज की है milk compound chocolate 100 gram और dark compound chocolate 100 gram मैंने दोनों की quantity same रखी है क्योंकि ये दोनों की quantity same रखने से जो आगे की chocolates बनेगी वो बहुत ही tasty बनती है आप इसकी quantity कम या जादा भी कर सकते हैं मैंने तो melting process दिखाने के लिए ये video बनाया है ये chocolates थोड़ी hard होती है इसलिए इसे ध्यान से काटें और जब इसे काटें तो इसके टुकरे बिलकुल छोटे छोटे करें क्योंकि जितने छोटे pieces होंगे उतनी easily ये melt हो जाएगी ये chocolates आपको easily कोई भी grocery की shop या उस shop से ले सकते हैं जहां cake making का समान बहुत easily मिल जाता है मैंने ये online purchase की है इन चॉप pieces को अब मैंने एक काच के बाउल में ट्रांसफर कर दिया है आपको इस चील का कंटेनर भी यूज कर सकते हैं मैंने काच का इसलिए किया है ताकि आपको melting process अच्छी तरह दिख सके इसे अब मैं एक pan के उपर place करूंगी जिसमें मैंने थोड़ा सा पानी गरम रखा है और पानी का label बिलकुल कम रखे और वो बिलकुल भी चॉकलेट के बाउल को टचना हो throughout the process flame को कम रखे बिलकुल भी medium या high ना करें इस प्रोसेस के दौरान हमें चॉकलेट को continuously हिलाते रहना है ताकि ये evenly melt हो जाए अब आप देख सकते हैं कि more than 90% ये melt हो चुकी है इसमें थोड़े थोड़े lumps दिख रहे हैं अब इसकी consistency बिलकुल silky और smooth हो चुकी है ये completely done है अब इसे हम over cook नहीं करेंगे और गैस से उतार कर इसे नीचे रख लेंगे अगर हमने चॉकलेट बनानी है या पिनाता केक बनाना है तो इस melted चॉकलेट को इमीडियेटली हम यूज करेंगे जब ये गरम हो ठंडा होने के बाद ये बिलकुल hard हो जाएगी और set भी नहीं हो सकेगी ओप इस वीडियो को देखने के बाद आपको चॉकलेट मेल्टिंग का प्रोसेस अच्छी तरह आ गया होगा मैंने अपने प्रीविएस वीडियो में पिनाटा केक, ड्राइफ्रूट चॉकलेट और भी बहुत तरह की चॉकलेट की रेस्पी शेयर की है जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है आप उन वीडियो को देखकर इजली घर पर अपने बच्चों के लिए यमी चॉकलेट बना सकेंगे Hope you enjoyed watching my video अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा Thanks for watching